Hello everyone, welcome to my YouTube channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगी कि rpf और RPFS, RPSF जो होता है उसमें क्या डिफरेंस है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जब अप्लाई करते हैं तो group A, group B, group C, group D, group E, group group F, A से लेकर एफ तक यहाँ पे ग्रुप होते हैं, वो अलग-अलग ग्रुप पे अप्लाई करते हैं। तो इस वीडियो में पूरी डिटेल बताऊंगी मैं आप लोगों को कि कौन से जोन की कितनी कट ऑफ गई थी, कैसे क्या क्या चीज़ें थी, और rpf और rpsf में आपको अगर अप्लाई करना है तो क्या बेनिफिट्स हैं, किसकी पोस्टिंग आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो या फिर किसकी पोस्टिंग कैसे क्या क्या होती है, सारी डिटेल्स आपको प्रोवाइड करूंगी। और rpf और rpsf में क्या डिफरेंस है ये भी बताऊंगी। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को यही बोलना चाहूँगी कि जो भी एस्पिरेंट्स हैं अगर वो rpf SI में अपना सिलेक्शन लेना चाहते हैं या कांस्टेबल में लेना चाहते हैं तो ये टाइम उनके लिए सबसे प्रीशियस है कि वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपना पढ़ाई करें, क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो अभी तक यही सोच रहे हैं पता नहीं इसकी वैकेंसी आएगी नहीं आएगी, तो इसका ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, इसकी वैकेंसी ज़रूर आएगी। बस अभी आपको इस समय सबसे ज़्यादा अपना तैयारी पे फोकस करना है। यहाँ पर आप लोगों को ये भी ध्यान देना है कि जोन वाइज जब आप अप्लाई करोगे तो आप कौन से जोन में अप्लाई करना चाहते हो कमेंट करके ज़रूर बताना। लेकिन मैं आप लोगों को पूरा डिस्क्राइब करूंगी कि ए से एफ तक ग्रुप में कौन-कौन से रीजन्स आते हैं, कौन-कौन से जोन आते हैं, जिससे कि आप लोगों को थोड़ी हेल्प मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को मेल और फीमेल हर चीज़ बताऊंगी, और भी वीडियोस प्रोवाइड करूंगी, कैसे क्या तैयारी करनी है, कैसे क्या क्या चीज़ें सारी बताऊंगी। लेकिन यहाँ पर मेनली आप बात कर लेते हैं rpf और rpsf में कैसे क्या क्या डिफरेंस होता है। जैसे कि अगर किसी को घर के पास पोस्टिंग चाहिए तो यहाँ पर आपको किस में अप्लाई करना है। एक यहाँ पे सबसे मेन फैक्टर आता है, जैसे यूपी पुलिस कांस्टेबल हो या अलग-अलग कांस्टेबल पद के लिए जो लोग वैकेंसीज में अप्लाई करते हैं, अगर उनका सिलेक्शन हो जाता है तो वो rpf क्यों छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, बल्कि यहाँ पर पीएससी में उनकी 50% ज़्यादा पीएससी से ज़्यादा 50% सैलरी होती है उनकी, लेकिन फिर भी वो rpf छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है ये भी डिस्कस करूँगी। यहाँ पर सबसे Best Choice क्या होती है rpf या rpsf, ये भी बताऊंगी। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को जोन वाइज सबसे पहले बता देती हूँ कि ग्रुप ए से ग्रुप एफ तक कौन-कौन से जोन्स आपके आते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं ग्रुप ए से ग्रुप एफ में कौन-कौन से रीजन्स के जोन्स आते हैं, कौन-कौन से जोन्स आते हैं रेलवे वाइज। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो लिस्ट में दिखाई दे रहा है, ए ग्रुप में आपके यहाँ पे सदर्न रीजन, फिर एस डब्ल्यू आर जिसे आप बोल सकते हो, यहाँ पर आपका डाउट क्लियर कर दूँ, एस से सदर्न रीजन होता है, ई से ईस्टर्न रीजन होता है, सी से सेंट्रल रीजन होता है, एन से नदर रीजन होता है और डब्ल्यू से वेस्टर्न। तो इस तरीके से आप यहाँ पे फुल फॉर्म्स भी देख सकते हो। तो यहाँ पर ए में S R region, S W R मतलब S R region southern railway हो गया, सदर्न रीजन, फिर south west region, southern western region, फिर साउथ सेंट्रल रीजन, फिर ये सब ग्रुप ए में आते हैं। फिर ग्रुप बी में आता है सेंट्रल रीजन, वेस्टर्न रीजन्स, फिर वेस्टर्न सेंट्रल रीजन्स और एस ई सी आर। फिर इसी तरीके से ग्रुप सी में आता है ईस्टर्न रीजन्स, eastern central regions, S E R, E S R, ऐसे करके ये रीजन्स आते हैं। फिर ग्रुप डी में आता है N N, northern region, N E R, N W R और एन सी आर। ई में आता है एन आर है, एन एफ आर। फिर एफ में आता है RPSF. सबसे ज़्यादा मेन क्वेश्चन यही आता है कि एफ ग्रुप में rpf, जो RPSF होता है ये होता क्या है। तो इस वीडियो में पूरा यही मैं बताना चाहती हूँ कि rpf और RPSF में डिफरेंस क्या है। जैसे कि यहाँ पर ग्रुप ए से ग्रुप ई तक अगर आप अप्लाई करते हो, इसमें से किसी भी एक ग्रुप में अप्लाई करते हो, तो अगर आप RPF SI में अप्लाई करोगे तो यहाँ पर सिर्फ एक ही ग्रुप में आप अप्लाई कर पाओगे, चाहे आप ग्रुप ए में अप्लाई करो चाहे ग्रुप बी में अप्लाई करो, किसी भी एक ग्रुप में ही आप अप्लाई कर पाओगे ए से ई तक। ये RPF SI के लिए। यहाँ पर ग्रुप एफ में अगर आप अप्लाई करते हो ना RPSF, इसका मतलब होता है कि आपकी जो पोस्टिंग है वो ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी पोस्टिंग हो पाएगी। इससे आप पोस्टिंग अपने घर के पास भी ले सकते हो। सबसे मेन यहाँ पे बेनिफिट इस RPSF का यही होता है कि आ, ये इनकी पोस्टिंग ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी होती है। तो इन अगर आप इसके लिए अप्लाई करते हो तो इसमें पोस्टिंग आपके घर के पास या आप जहाँ चाहते हो वहाँ पर भी ले सकते हो। ये चीज़ें अभी समझ में नहीं आती है, बट जैसे जैसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल्स हो, तो बाद में रियलाइजेशन होता है कि हाँ चलो ठीक है, इतने घर से दूर है हम लोग, बट अगर पास में होता तो ज़्यादा बेटर रहता। तो स्पेशली फीमेल्स के लिए मैं बताना चाहूँगी कि अगर वो RPSF में अप्लाई करेंगी तो जहाँ पर उन्हें पोस्टिंग चाहिए होगी वहाँ पर मिलना उनके लिए पॉसिबल होगा। बाकी यहाँ पर अब अप्लाई कैसे करना होगा आपको, जब इसका नोटिफिकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा बिगिन, तो आप सरकारी रिजल्ट पे या फिर rpf की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर फॉर्म फिल कर पाओगे। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान देना होगा आपको कि आप कौन से रीज़न में अपना पोस्टिंग लेना चाहते हो, ये आप पे डिपेंड करता है, उस, उसी के बिहाफ में आपको यहाँ पर फॉर्म्स अप्लाई करने होंगे। जैसे कि अगर आप मान लो आपने ग्रुप ए में अप्लाई किया तो आप ग्रुप ए के अंदर ही रहोगे, पोस्टिंग आपकी ग्रुप ए के रीजन्स में ही होगी, जैसे कि S R, S W R, S C R, लेकिन इसी रीजन्स में से किसी एक रीज़न में आप अपने चॉइस से ले सकते हो पोस्टिंग, लेकिन यहाँ पर आपकी जो पोस्टिंग है वो इन्हीं तीन रीजन्स के अंदर रहेगी ग्रुप ए में। इसी तरीके से अगर आपने ग्रुप बी अप्लाई किया है तो आपके इन्हीं रीजन्स में आपकी पोस्टिंग होगी, बस इसमें से किसी एक भी रीज़न में आप अपने अकॉर्डिंग पोस्टिंग ले सकते हो। इसलिए फॉर्म फिल करते समय ये चीज़ें ज़रूर ध्यान देना, स्पेशली फीमेल्स को मैं बोलना चाहूँगी कि आप लोग ये ज़रूर ध्यान देना फॉर्म फिल करते समय। इसी तरीके से अगर आपने ग्रुप सी में अप्लाई किया तो आप एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है, लेकिन ग्रुप सी में अप्लाई किया तो इन रीजंस में से किसी एक रीज़न में आपको पोस्टिंग मिल जाएगी। फिर ये नहीं हो सकता कि आपने अगर ग्रुप सी के लिए अप्लाई किया तो आपको ग्रुप बी, ग्रुप ए या ग्रुप डी, ग्रुप ई के रीजन्स में मिल जाए, नहीं, जिस ग्रुप के लिए आप अप्लाई करोगे उनके अंदर जितने रीजन्स आएंगे आपको उन्हीं रीजन्स में पोस्टिंग मिलेगी।
तो rpf में क्या होगा, आपको ग्रुप ए से ग्रुप ई में किसी भी ग्रुप में अप्लाई करके आप अगर उन रीजन्स में अपनी पोस्टिंग लेना चाहते हो तो ले सकते हो। लेकिन अगर किसी को अपने घर के पास लेनी है या जहाँ पे उस, वो चाहता है अगर उसको घर के पास मिल जाए या कोई ने सोच रखा हो कि इस प्लेस में मुझे पोस्टिंग चाहिए होगी तो वो RPSF अप्लाई करेगा। तो इसकी पोस्टिंग ऑल ओवर इंडिया होती है। यहाँ पर ट्रांसफ़र इतना ईजी इसका नहीं होता है, बहुत जल्दी जल्दी भी ट्रांसफ़र नहीं होते। तो अगर कोई ग्रुप ए से लेकर ई तक अप्लाई करेगा तो उनकी पोस्टिंग इन्हीं रीजन्स में रहेगी। ठीक है, तो यहाँ से आई थिंक अब आपका क्लियर हो चुका होगा डाउट कि यहाँ पर आपके लिए RPSF सबसे बेस्ट होगी, क्योंकि इसकी पोस्टिंग कहीं पर ऑल ओवर इंडिया हो सकती है। इसकी पोस्टिंग्स मतलब मैं बोल सकती हूँ कि चेंज होती रहती है जैसे अलग अलग सेक्टर्स में, तो आपकी ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी भेज सकते हैं। इसी तरीके से आप लोगों का कांस्टेबल का जो पोस्ट आएगा आप उसमें भी अप्लाई कर पाओगे, लेकिन यहाँ पर RPF SI के लिए आप लोगों को कोई भी एक ग्रुप में ही अप्लाई करना है और फिर उसी ग्रुप के अंडर जो रीजन आ रहा है आपकी पोस्टिंग वहीं पर होगी। इसलिए आई थिंक मेरे अकॉर्डिंग RPSF सबसे ज़्यादा बेस्ट होगी। तो आप लोग अपना देख लो किसमें आपको पोस्ट में कौन सी कौन से ग्रुप में आपको अप्लाई करना, कौन से रीजन्स में आपको पोस्टिंग चाहिए। बाकी यहाँ पर आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि कौन किस पोस्ट किस ग्रुप की पोस्टिंग में अपना सिलेक्शन लेना चाहता है। बाकी यहाँ पर इसकी कट ऑफ कैसे जाती है ये भी बताऊँ तो आपको कट ऑफ का एक सेपरेट वीडियो भी प्रोवाइड करूँगी, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ बेसिक पॉइंट्स बताना चाहती हूँ कि कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो कि कट ऑफ में अफेक्ट करते हैं।
जैसे कि अभी मैं आप लोगों को एक डिटेल वीडियो भी प्रोवाइड करूँगी कट ऑफ कितनी गई थी, कौन सा जोन की हाईएस्ट गई थी, बट यहाँ पर आपके group wise A B C D E F की अलग अलग कट ऑफ जाती है। कैटेगरी वाइज अलग अलग कट ऑफ बनती है, मेल फीमेल्स की अलग अलग कट ऑफ बनती है, और जो कट ऑफ बनती है ना वो 120 मार्क्स की बनती है, मतलब कि 120 नंबर में से कट ऑफ आपकी बनती है। और डिपेंड करेगा कि कैटेगरी वाइज कितने कैंडिडेट्स की पोस्ट थी और नम, कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स ने फॉर्म अप्लाई किया, कैसा एग्जाम पैटर्न जो होगा उसका पेपर कैसा आया था। तो ये सारे टॉप मेन पॉइंट्स हैं जो कट ऑफ पे अफेक्ट करते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को बताना ज़रूरी समझा। और बाकी इसका डिटेल वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड करूँगी और भी कट ऑफ किससे रिलेटेड, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। बाकी आप किरण पब्लिकेशन की या फिर पिनाकल की बुक ले सकते हो, दोनों बेस्ट बुक आती है। बाकी आप previous year question based practice practice करो ज़्यादा से ज़्यादा, और मैं आपको स्टडी मटेरियल भी फ्री प्रोवाइड करूँगी अपने टेलीग्राम चैनल पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी क्विजेस के लिए आप मेरे कम्युनिटी में डेली अपडेट मिल जाया करेगी आपको। मैं बहुत जल्दी ये सब शुरू करने वाली हूँ जिससे कि आपको हेल्प मिले। और बाकी मैं भी इसी को टारगेट करूँगी कि RPF SI में मुझे भी पोस्टिंग चाहिए, तो मैं तो RPSF में अप्लाई करूँगी। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोग किसमें अप्लाई करोगे। And all the best wishes to all. अपना लग जाओ बिल्कुल तैयारी पे। बाकी और भी कोई डाउट या क्वेरी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.